तो सो क्या आपने भी सुना है कि स्टॉक मार्केट एक जूँआ है, यहाँ जो भी आता है बरबाद हो जाता है, चलो इसको ऐसे समझाता हूँ, कि अगर मान लीजिए, सपोज आपकी शादी नहीं हुई, आप कुमारे हैं, और आपके पेरेंट से पूछ लिया जाए कि स्टॉक मार्केट एक करियर बन सकता है, क्या स्टॉक मार्केट में हम निवेश करके या ट्रेडिंग करके कुछ पैसा बना सकते हैं, क्या हम भी उन मिलेनियर और बिलिनियर्स की रेस में शामिल हो सकते हैं, जो इस बजार से धेरो पैसा कमाते हैं, तो क्या कभी आपने वारंट बफे का नाम सुना है, सुना ही हुआ, जी हाँ, दुनिया के सबसे अमीर इंसान जो स्टॉक मार्केट से हैं, उसके बाद जो हम बजार में कैसे काम किया जाए, शेर बजार है क्या, इसको कैसे समझा जाए, चलिए इस वीडियो में, बिलकुल सर अलभाशा में समनने कोशिश करते हैं, और हाँ, कोशिश करूँआ की वीडियो के अंत तक आते हैं, आपकी शादी अगर नहीं हुई है, और अगर आप रि क्या है, इनका style क्या है, क्यों बजार में successful है, तो सो इन सब के पीछे एक common कारण है, futures and options में trade ना करना, अगर आप किसी भी ऐसे बड़ी investor का interview, जो social media पर आज की लेट में easily available है, अगर आप जाके सुनने की कोशिश करेंगे, तो आप हमेशा इनके मुह से एक word सुनते मिलेंग मैं रामदेव अगरवाल जी की company में काम किया है, मैंने उनका style देखा है, मैंने उनकी team को देखा है, मैंने उनके ethics को जाना है, और वहाँ समझा है, और मैं आज भी रामदेव जी को follow करता हूँ, जी हाँ, वो अपने आम में जीती जाकती एक ऐसी मिसाल है, जो निवेश को support करते हैं, दोस्तों, आप निवेश कीजिए, या ट्रेडिंग कीजिए, या आपके ऊपर है, पर अगर आप मुझसे सवाल पूछ रहे हैं, कि पैसा कैसे बनता है, दोस्तों, मैं सीधा सीधा कहना चाहूँ, कि पैसा बनता है निवेश करने से, सत्ता मारने से, ट्रेडिंग करने से, तो दोस्तों सिर्फ time pass होता है, time pass के साथ आपने आपका पैसा भी आपके पास से निकल जाता है, तो अगर पैसे को रोखना है, wealth को create करना है, तो आपको क्या करना पढ़ेगा? निवेश, क्या करना पढ़ेगा? सुना नहीं? निवेश जी हम पांच बार बुली क्या करना बड़ेगा स्कूल में सिखाने के स्टाइल को आज तक हमने याद किया पर क्या अपनी लाइफ में हमने ये फोलो करने कोशिश की कि स्टोक मार्केट में आत होए किस की बात सुननके दोस्त की, नाना की, चाचागी, ताया की, फूफा की, रिलेटिवस की, टिप प्रोवाइडर्स की, ब्रोकर्स की, इन सब की बाते सुनके हम स्टॉक मार्केट में आत होए पर क्या किसी में भी आपको ये ग्यान दिया कि बेटा, stock market एक निवेश का जरिया है एक निवेश का platform है यहां trading और सक्टे से पैसा नहीं मनाए जा सकता तोस्व इस वीडियो के मादन से मेरी हर उस broker से या हर उस ऐसे इंसान से जो आपको प्रेरिर करता है stock market में आने के लिए मेरी उन लोगों से हाथ जोड के विंती है request है कि please आप लोगों को निवेश की तरफ प्रोट साहित कीजिए उनको motivate कीजिए उनको बताइए कि future options ठीक है एक tool है, hedging का tool है या उसमें भी काम किया जा सकता है बढ़ अगर आपको wealth create करनी है आपको करोड़पती बनना है आपको bilinear बनना है swap market से तो सिवाई निवेश के और कोई भी साधन संबब नहीं है जो लोग future options में काम करते हैं बिना किसी knowledge के दोस्तों उनको बरबाद होने में time भी नहीं लगता है सिर्फ एक शन भर की देरी है एक गलट trade और पूरा पूरा पैसा साब इस वीडियो में देखने ही कोशिश करेंगे शेर बजार कैसे काम करता है क्यों है, क्या है, कैसे क्या जाए हमारे discipline क्या हो, हम क्या खरें की successful हो जाए आप लोगों के लिए इस वीडियो को बिलकुल सर्वल भाषा में बनाया है बिलकुल simple हिंदी में सब को समझ में आएगा मामा को, चाची को, ताई को, बुआ को, फूफा को, चाचा को, नाना को सब को समझ में आने वाला है तो प्लीज दोस्तों को बताईए स्कूल के बच्चे इसको समझ सकते है कॉलिज के बच्चे इसको समझ सकते है जी हाँ, मैं मोटिवेट करता हूँ किनको हाउस वाइप को, किनको टूडेंस को, जी हाँ, जो स्टूडेंस स्कूल के हो मैं इस चीज का strong believer हूँ कि आपको stock market सीखनी ही चाहए कितने भी स्कूल कॉलिज में मैंने विजिट किया है आज तक अपने motivation lectures मैंने दिया है मैंने हमेशा कहा है कि आपको stock market की knowledge होनी ज़रूरी है तो जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ, आप commerce background के हो या ना हो, अब medical के हो, आर्स के हो किसी भी चीज के हो, जिंदिगी में कमाने तो पैसा ही जाते है किसीने बड़ी जवदस बात कही है कि अगर पैसा आप खर्च करते रहेंगे तो जो बचे का उसको निवेश नहीं कर पाएंगे बट कुछ successful लोग क्या करते हैं पहले पैसे को बचा के उसको निवेश करते हैं बाद में जो बचता है उसको खर्च करते हैं हम और आप क्या कर रहे हैं salary आई 30,000 रुपे, 15,000 रुपे की EMI बना ली 5,000 रुपे की party कर ली आखरी में देखा, जुन जुना इला रहे हैं कुछ हाथ में बचा नहीं है दोस्तो, और successful लोग जो long term में जाते हैं क्या करते हैं, कई निवेश करते हैं थोड़ा goal लेते हैं, या SIP कर देते हैं या कुछ भी ऐसी चीज़ों को plan करते हैं उनके पैसे को compounding करेगा जिहां power of compounding अपने आप में बहुत ही बड़ा आजूबा है दुनिया का सबसे बड़ा आजूबा power of compounding सिंपल सी Excel में जाएए, multiply कीजिए अपने rate of interest को compounding निकालने कोशिश कीजिए आप हैरान हो जाएएगे कितनी जल्दी कितना पैसा बाना सकते हैं दोस्तों मैं नाना विपल कोशिक है मैं stock market में 20 साल से हूँ इस बजार में नौकी कर चेगा हूँ और अब एक trader, trainer और mentor की तरे इस बजार में लोगों को सिखा रहा हूँ और पिछे सालों में मैंने हजारों लोगों को ट्रेंड किया है हजारों लोगों को बताना ही कोशिश किये कि stock market में कैसे निवेश किया जाए और कैसे ट्रेड किया जाए क्या difference होता है एक trader के बीच में और एक निवेशक के बीच में जिहा लोगों को यही नहीं मालूम कि वो निवेशक है या trader वो आते है trader बनके जब सोदा first जाता है तो निवेशक बन जाते हैं उनको यह भी नहीं पता होता कि अपनी stock को कब तक जेलना है कब तक hold करना है कहां average करनी है कहां पर और माल उठाना है जी हाँ जब दुनिया बेच रही हो, अगर उसमें value है, उसमें value investing कर सकते हैं, अगर आपको लग रहा है कि बहुत ही शांदार company आपको सस्ते भाव में मिल रही है, undervalued मिल रही है, तो आप उसे खरीद सकते हैं, चली वीडियो में समझते हैं कि stock market है, stock market basically, अगर आपको बिल्क बारा नहीं खाएगा, फ्लीज थोड़ा से और भाव बढ़ा दीजी, तो आप कहते हैं, 260 ना तेरी नहीं, 260, कहीं ने कहीं जाके 260, 270 में आपका सौदा तैह हो जाता है, इसका मतलब क्या हुआ, आपने एक price को discover किया, this is called as price discovery, stock market is nothing, it is a platform where price of a particular equity or a stock which is listed into stock market, the price is discovered, जी हाँ, when a buyer meets a seller, क्या होता है, price discovery होती है, जी हाँ, price discovery होती है, और इसी price discovery के वज़े से भाव उपर हो नीचे जाते हैं, कभी बायर ने कहा है, मैं तो खरीदने को त्यार हूँ, जिस मर्दी भाव पर मिल जाया है, मतलब उसको लगता है, कि भाई, यहाँ पर बड़ी जबड़ी उने में time नहीं लगता, आपने देखा होगा, COVID के बाद, जितनी भी company धराशा ही हो गई थी, जहां लोग डर रहे थे, कि बजार में पैसा नहीं लगाना, फिर से बरबाद हो गई, वहीं पे आबाद होने वालों की line लग गई थी, जिन लोगों ने value buying की, जिन लोगों ने under valued companies को खरीदा, जिन लोगों ने देखा कि हाँ ये business खरीद रहा हूँ, दोस्तो, stock market business है, क्या कहा, business जो आ नहीं है, जिन लोगों ने stock market में shares को business समझ के खरीदा है, उन्होंने लाखो करोड और पे कमाते रहेंगे, बट जिन लोगों ने stock market में सिरफ F&O का दामन, F&O मतलब क हैं, आप एक source of income के लिए हैं, आप एक second source of income के लिए हैं, आप सोच रहें, job कर रहा हूँ, थोड़ा सा पैसा और बना लूँ, तो निवेश को ही आपको पहली preference देनी होगी, नहीं तो आपको एक professional trader बना हुआ, professional trader की जिन्दगी जीनी होगी, उसकी तरह मेहनत करनी कहती कहा है? यह समझते है, जितने भी लोग है, वो एकiąica काते है, तिप प्रोवाईडर का फून है, आपका stock market में काम धंदा कैसा चल रहा है, आप बड़े excited होगे, अरे भाइ, किसी ने पूछा है तेरा धंदा कैसा चल रहा है, आजको लोग किसी का हाल नहीं पूछते, को आपको रात और आप पैसे बना के देखुआ उनका धंदा बड़ा गंदा है उस धंदे के ऊपर कभी और वीडियो बना है या आपको समझ जाए को धंदा क्या है वो काटल क्या है मेरे चैनल के ऊपर बहुत साई वीडियो आपको मिल भी जाएंगी बट मैं कहूंगा टिप प पुरा रिकार्ड करके मैंने अपनी यूटीब चैनल के ऊपर डाला आप देखेंगे आप हांसस के लोटपोर्ट जाएंगे उनको बेसिक ग्यान भी नहीं होता है तो टिप प्रवाइडर्स चाहे वो ब्रोकर हो चाहे वो कोई एजंसी हो किसी के चक्कर में आपको नहीं प सही है कि नहीं है कोई खास competition तो नहीं आ गया है क्या company में कोई गड़ बढ़ तो नहीं होगी है अगर company के demand भढ़ने वाली है company के products की और अच्छी demand आने वाली है ऐसी को situation create हो रही है जाए FMCG products की demand आने वाली है तो भई लेंगे नहीं तो हम उसको छोड़ देंगे सुनो सब की करो अपनी study करो data points देखो बहुत सारी free websites जा data available है यार जाके देखो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मेरी आपसे गुजारिश है यह F&O की लत को छोड़ दीजिए जब तक आपको बहुत अच्छे से इसकी practice ना हो जा नहीं तो आप stock market गेंबल कहेंगे गा करते हैं पहले सीखते हैं they learn first then they then they practice a lot they don't trade yes they learn first they practice a lot minimum quantity से minimum से amount से trading करते हैं back testing करते हैं अपनी strategies को test करते हैं अपने setup को test करते हैं वो test होने के बाल में जब उनकी success ratio 80-85% से उपर चली जाती है फिर उनकी gut feeling उनका confidence बढ़ जाता है फिर वो बज़ार में पैसा लिकाते हैं उनक risk appetite हो check करते है risk appetite अख रहा है तो ठीक है आपके साथ क्या होता है सोधा लेते ही अगर दिल की धड़कत बढ़ जाती है और tension हो जाती है butterflies in this tub जिसको कहते हैं English में अगर वो आपके साथ होता है तो भाई stock market आपके लिए नहीं है simple सी बात है सोधा लेते ही अगर हाथ पाह फूल प्रेक्टिस करने के बाद trade कीजिए अब लोग कहेंगे सब कितना practice करूं practice क्या दो दिन की होती है चार दिन की होती है छे मेनी की होती है यह कौन तैय करेगा यह आप खुद तैय करेंगे जब तक आपके दिल की धड़कन trade लेने के बाद रुकना जाए आप समझ के दिखे जो धड़कती रहती है तक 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 जो घमराट रहती है वो घमराट जब बंध हो जाया समझ लिए practice पूरी होगी आपकी accuracy 85% से उपर अगर चली है समझ जीजे practice पूरी होगी बस उसके बाद छोटी quantity से try करना है पहले 10 share से try कीजिए 10 को 20 कीजिए 20 को 50 कीजिए 50 को 100 कीजिए 100 को 200 कीजिए ये करने में 6 महीने 6 साल लगते हैं लगने दीजिए बाई stock market एक business है है क्या stock market में यहाँ अगर देखेंगे जितनी भी companies हैं जितनी भी companies हैं देश का पूरा कारोबार करती हैं अगर निफ्टी 50 के बात करें यह वो index है भी कीजिए यह सबी वो companies हैं जो देश का सारा काम करती है इसमें steel है इसमें cement है इसमें IT है इसमें FMCG है इसमें textile है क्या नहीं है इसमें finance है बैंकिंग है तो धंदा करना है अगर कोई पूछे आपसे भाई धंदा करना है क्या तो बोलो stock market करना है क्योंकि stock market में सारा बड़ business करने वाली company already listed है और अगर आपको अमवानी का मुकेश अमवानी का business partner बनना है उसको बिना बता है तो क्या करेंगे सबसे simple है कि मुकेश अमवानी के आप shares खरी लीजिए आप मुकेश अमवानी के partner कहलेंगे जी हाँ shareholder is a partner कितिनों कोई चीज मालूम है अगर आप यह सोच बिना पड़ेगा जी हाँ you are sitting right on the side table of मुकेश अमवानी जी हाँ उनके साथ बैठके उनका धंदा कर रहे है उनको भी नहीं मालूम है आप समझे जितने भी shareholder है सब उनके निमेशक है सब उनके partner in crime है crime मतलब business अगर मुकेश अमवानी की company उपर जाएगी तो आपका भाव भ बिना सोचे समझे कोई कपड़े की दुकान कोलें कोई छोले बटर की दुकान कोलें आपको काम धंदा नहीं करना आता रहे वहाम भी 10 piece लग का नुक्सान हो सकता है stock market में भी नुक्सान हो सकता है नुक्सान कहा नहीं है risk कहा नहीं है घर से निकले गाड़ी पंचर होग चलाते हैं, अपना वीकल चलाते हैं, कार चलाते हैं, अपने destination में पहुंच आते हैं, एक गंटे में पहुंच आते हैं, नौबजे पहुंच आता, साड़े-ाथ पहुंच के रिजेस्ट करने लग जाते हैं, एक तो वह हुआ, दूसरा हुए धुरिंदर, घर से निकलते हैं, स प्राफिक मिलता है, strategy समझी है, साड़े साथ बजे निकलने वाले आदमी की, उसको था कि slow जाना है, safe जाना है, destination तक पहुच जाना है, destination तक fast चलाने वाला भी जा रहा है, जिसकी speed अची से सो किलोमेटर प्रती गंटे कि, आपने भी बाइक चलाई होगी, आपने भी ये दिस् आपको नहीं मालूम कि gears कौन से चीह होती है, आपको नहीं मालूम लिए कि safety कौन से चीह होती है, तो क्या होगा, एक खराब खड़ा सड़क में आपको चोट पहुचा सकता है, एक खराब speed breaker आपको चोट पहुचा सकता है, या आप ही की तरह कोई धुरंदर और सामने से अगर रात रात options डबल हो जाती, तो Warren Buffet के पास कितना पैसा है, राके जुनिलमाला के पास कितना पैसा है, सोच सकते हैं, हजारो हजारो करोड, they are big bulls of the market, क्या वो अपना पैसा डबल ट्रिपल नहीं कर सकते हैं, क्या उनको शोक नहीं है, अपने आज वो 20,000 करोड के हैं, क आज करता हूं, कि जब तक आप एक professional setup नहीं बना लेते, एक professional gears आपके पास नहीं हो जाते, टूल्स नहीं हो जाते, लोग ट्रेडिंग करने जाते हैं, laptop भी नहीं होता हूं, कहां सड़ी करोगे, एक mobile के जरीए अगर आप ट्रेडिंग करने बैठे हो, दोस्तों आप खड़ा खुद खोद रहे हो, जिसमें एक दिन आप खुद गिरोगे ही गिर होगे, आपके टूल्स होने जरूरी है, चार्ट को सड़ी करना बहुत जरूरी है, अब समझते हैं, stock market को समझने के लिए क्या किया जाए, दोस्तों वीडियो लंबा हो रहा होगा, बट मुझे लगता है, इंट्रस्टिंग होगा, इंट्रस्टिंग है, पसन आए, तो दोस सदी के साथ, साथ तेख्निकल सडी, क्योंकि टेख्निकल को एक बच्चा भी कर सकता है, कोई चार्ट की सडी है, टूल की सडी है, इंडिकेटर की सडी है, हमें वहाँ दिखना होता है, ग्राफ कैसा जा रहा है, ट्रेंड कैसा हो रहा है, in technical analysis, we find the trend, because trend is the ultimate friend, जी हा, my dear friends, तक जाके ठकने वाला है, क्या ये trend ठक गया है, या trend और भागे और भागेगा, तो सबार हो जाओ, नहीं भागे तो रुख जाओ, आपको क्या फर्ट पड़ा है, trend किने तरह के वे, तीन तरह के, uptrend, जिसको हम higher high, higher low, higher high, higher low, downtrend, lower high, lower low, lower high, lower low, lower low, अगर आप नहीं निकल पाए, तो देखो, समझो, कहा निकलना, यही सड़ी है, technical analysis, technical analysis करने के लिए, आप कोई finance की requirement नहीं है, कोई commerce की सड़ी नहीं चाहिए, कोई आपको SC, CA, FCA, CWA, CS की knowledge नहीं चाहिए, आप सिर्फ चार्ट सड़ी सीख सकते हैं, बहुत सारी training classes पूरे इंड इन पर होगा है, किसी भी वीडियो की description में आपको number मिल जागा, यहीं तो आपके city में, आपके शहर में कोई भी reliable tutor, trainer समझ में आता है, तो जाके उसे सीखो, पहले सीखो, strategies को समझो, back test को रो, फिर काम को रो, बजार में नुकसान नहीं होगा, वहाँ तो को निक्कत नहीं है banking norms catch कर रहे है, RBA क्या कर रही है, क्या notifications आ रही है, बजार में क्या news चल रही है, उन बजार की news को आंकलन करना आना चाहिए, PE ratio क्या है, बहुत साई ratio जैसे PE ratio है, उसका CAGR है, profitability है, EBITDA है, बहुत साई चीज़े हैं, आपको उनको समझना पड़ेगा, ROC, ROE, PB ratio, PE ratio, बहुत सा analysis will help you in reading the price, जी हां, price is important, गुजराती में कहते हैं, भाव भगवान चे, जी हां, भाव भगवान चे, भाव भगवान चे, भाव बताएगा, fundamental study आपको करने को मिलेगी, तीन महीने बाद कोई भी कंपनी, अपने results तीन महीने से पहले कभी भी आउटना ही करती है, वो हमेशा स आधी quarterly results इसको कहा जाता है, तीमाही नतीजे जिनको कहा जाता है, तीन महीने के बाद पता लगता है, कंपनी की sales बड़ी है, गटी है, तीन महीने से पहले तो आपको पता नहीं लगता, कोई मुकेशामानी को फोन करे, पूछ भी नहीं सकता, भई, इस आप सीक्रेट, इस बड़े investors, मैं नाम नहीं लूँगा, मुझे भी नहीं मालूम कौन है, कौन है, बढ़ हाँ, मुझे लगता है, बड़े निवेशर, companies के साथ ऐसी news है, या जो ऐसी fundamental studies है, उनको शायद पहले वो आंकलन हो जाता होगा, वो आभास हो जाता होगा, या वो उन management से मिल सकते होग अगर 15,000 करोड का आदमी किसी company से जाके मिले, तो क्या वो company हमने details share नहीं करेगी, कर सकती है, करेगी नहीं करेगी, मुझे मालूम नहीं, बड़ कर सकती है, एक संभावना है, एक opportunity है, there is a possibility out there, but price will tell you कि हाँ, कि हाँ, किसी ने माल बेचना शुरू कर दिया, for example, हम RSI एक indicator है, हम उसको देखते हैं कि relative strength index, उस index में, उस stock में क्या relative strength है, अगर वो ठकने लगे, हम भी समासकते हैं कि हाँ, इसमें से selling start होगी है, यह trend reverse कर सकता है, उसको बहुत parameters पर देखना पड़ेगा, RSI है, MS, RDA, Bollinger Bands है, बहुत साइज सड़ी है, price action एक theory है, demand supply एक theory है, बहुत यह आपको सीखना पड़ेगा, जिस दिन आप सीख लेंगे, उस दिन मेरी आपको promise है, मेरी guarantee है, आप इस bazar को कभी भी जुआ नहीं कहेंगे, कभी भी इसको gamble नहीं कहेंगे, यह bazar जब तक gamble है, उन लोगों के लिए gamble है, जो सिर्फ आते हैं मज़े लेने के लिए, सोचते ह से उपर में है, UK में 40% के आसपास में, ऐसा क्यों है, सिर्फ awareness, हमारे यहाँ पर awareness आ रही है, हम सीखना चाह रहे है, यंग जनेशन अब learning की तरफ आ रही है, हमारे जो पूरवज हुआ गते हैं, जो हमारे अंकल, आंटी, पापा, ममा, चाचा, ताओ, उन्होंने तो कभी ट पेंट रहे, सुबह-सुबह अकबार लेके बैठते हैं, एकोनमिक टाइम्स, या न्यूज खोल लेते हैं, CNBC, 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 वहाँ से जो टिप मिली, जो समझ में आ है, उसी के उपर हमेशा है, फसके तो फसके किस से बात करने वाले हैं, अब तो आपके पास में financial advisors हैं, आप गीता पे हाथ रखके कसम खाता हूँ, जो कहूँआ, सच कहूँआ, कसम खाने के त्यार हो, जी हाँ, गीता पे रखके चलो कसम खाते हैं, मैं गीता पे हाथ रखके कसम खाता हूँ, गीता पे क्या चलो, दिल पे हाथ रखको यार, मैं दिल पे हाथ रखके कसम खाता हूँ, कि stock market में अगर मैं बिना secret trade कर रहा हूँ आज और अभी से बंग कर दूँआ और जब तक सीख के मैं practice नहीं कर लिता मैं कोई पैसा नहीं लगा हूँ बजार में जी हाँ आपको सीखना है सीखने का बाद practice करनी है उसके बाद ही trade ले हैं जोस्तो ये शपत आपको जिंदगी में बहुत दूर लगे जाएगी तो से पहले तो stock market में इंडिया में सिर्फ 4% लोग पैसा लगाते हैं उस 4% में से भी 96% पैसा गवाते हैं जी हाँ 96% गवाते हैं क्योंकि वो आते है future options के पीछे वो आते quick money के पीछे उनको लगता है ये ले लूँ वो बेचलू कोई तो tip दे दे कोई तो बता दे क्या चलने वाला रहे भाई कोई क्यों बता दे अगर किसी को मालूम हुआ क्या राके जुने नवाला जी कि आपने कभी interview सुने हैं क्या वो आके कभी बोलते हैं कि मैं ये लेने वाला हूं वो लेने वाला हूं जी नहीं वो ले लेते हैं लेने के बाद उनके portfolio सामने आते हैं समझे वो लेने से पहले कभी नहीं पताते हैं मैं क्या लेने वाला हूं क्यों बता है किसी को यार तो आपको अपना trade लेना खुद सीखना होगा, अपना share का chain करना खुद सीखना होगा, सबसे important क्या है share कौन सा लेना है कितने समय के लिए लिए ना है, क्यों लेना है कब उसमें निवेश करना, start करना है कब तक निवेश करना है, और कब exit करना है यही तो एक strategy है, strategy indicator की बेश पर नहीं होती, अगर आप एक strategy के साथ में एक discipline के साथ में, एक money management के साथ में आएंगे, तो आप कभी भी इस बजार से दोखा नहीं खाएंगे, यह बजार wealth creation करने का बहुत बड़ा समंद्र है जितना चाहे आप इसमें से निगाल सकते हैं इसमें हीरे, मोती, जवारा सब भरा हुआ है इसमें से पैसा कमाना sky is the limit बड़, कैसे कमाना है trader बनके कमाना है, या investor बनके कमाना या आपके ओपर छोड़ रहा हूँ, या आपकी gut feeling आपकी conscious के ओपर में छोड़ रहा हूँ आपको सीखना है नहीं, सीखना ये भी आपके ओपर छोड़ रहा हूँ क्योंकि मैं तो वहाँ पर आपको सीखा नहीं सकता सीखने के लिए आप ही को मेरे पास है, मेरे जैसे किसी trader के पास जाना पड़ेगा, या आप खुच सीखना चाते हैं चार परसंट लोग निवेशक होते हैं, जिनको पता है बजार में कैसे काम करना है, अब यह option में आपके सामने छोड़ रहा हूँ कि आपको निवेशक बनना है, या trader बनना है, दोनों में ही फायता है, पर दोनों के साथ में discipline जुड़ा हुआ है, दोनों के साथ में एक study जुड़ी हुई है, दोनों के साथ में एक practice जुड़ी हुई है आपको क्या करना है, या आपको टे करना है I hope stock market के बारे में आप समझ गये हूँगे दोस्तों अगर आप professional trader बनना चाहते हैं professional investor बनना चाहते हैं, कैसे trade किया जाए, क्या set ups होते हैं, क्या करना है तो हमाई classes पूरे हिंदुस्तान में होते रहती है, अभी हाल फिलाल में हमाई class डेली में होने वाली है 28 और 29 अगस्त को, फिर उसके बाद हम एमदब आप जाएंगे 11 और 12 सक्टमर को, guys मैं online classes नहीं लेता हूँ मुझे personal interaction में जो आनन दाता है, जो मज़ा आता है, जो satisfaction आती है, वो कहीं नहीं हो सकती online ना तो आपका चेहरा दिखाई देता है, नहीं आपकी feelings दिखाई देती है, नहीं मुझे समझ में आता है तो सीखे सिर्फ technical analysis, price को पढ़ना सीखे, बड़ा जरूरी है रूलमर टू, practice a lot, बहुद practice करने हैं, महीने, दो मीने, छे मिने, साल, दो साल, जैसे आप practice आप कर सकते हैं, जितना आप में दम है, जितना patience हैं तो कि patience is the key to success आपको मालूम है, तो patience रखिए, जितना आप practice करेंगे, उतना ही आप धुरंदर बनने वाले हैं फुलमर थर्ड, increase your funds into market slowly and gradually, पहले थोड़ा लगाई, हजार लगाया, दस जार लगाया, बीस जार लगाया, तब जाके लाकों में आई, ऐसा नहीं है कि सीधा बीस लाक लेकर और पैसा डुबो दिया चौथा, लोन लेके किसी से भी trade नहीं करना, कभी भी लोन लेके उधार लेके बजार में trade नहीं करना, निवेश नहीं करना, क्योंकि उसमें आपके emotions होते ही नहीं है, आप panic में रहते हैं कि उसका पैसा लोटाना है, कभी भी successful नहीं होंगे पांचवा और आखरी tip providers को, नो कहिए, वो tip provider कोई भी हो सकता है, आपका दोस, आपके father, आपके uncle, आपकी aunt, tip provider, professionals, या brokers, या कोई भी, कोई भी tip आती है, सुनिये सब की, करी अपने आपकी, I hope आप stock market में अच्छा काम करेंगे, wish you all the best, take care, bye-bye, jahin